खबर बताते हैं मुख्यमंदरी भुबेश बगेल आज दिल्ली जाएंगे सुभे 11 बचकर 5 मिनट पर नियमित विमान से रवाना होंगे भुबेश बगेल की राहुल गांदी से मुलाकात होगी दिल्ली दौरे के दौरान राज्य की योश्णाओं को लेकर कोचे केंद्री मंत्रियों से भी मुलाकात सीयम बगेल कर सकते हैं हेमंद लगतार हमारे साथ रैपूर से हमारे समद्द अपने हुए हैं भुपेश वगहल का दिल्ली दोरा है क्या कुछ खास रह सकता है भुपेश गवके दिल्ली दोरे में हेमंद देखे मुख्यमंतरी भूपेज बगेल का दिल्ली दोरा काफी अहम होने वाला है क्योंकि उनकी मुलाकात कॉंग्रेस के राश्य अध्यक्स राहूल गांदी से हो सकती है क्योंकि जो कारिकरम जारी हुआ है मुख्यमंतरी भूपेज बगेल का उस कारेकरम से कयास लगाया जा रहा है कि आज या कल मुख्यमंतरी बुपेश बगेल की राहूल गांदी से मुलाकात होगी क्योंकि ग्यारा बच्च के पाँच पेटमर राइपूर से वो रवाना होंगे और जो कारेकरम उनका बना है जो जनसंपर से जारी हुआ है उसमें उनका दिया गया है कि दिल्ले पहुचने के बाद उस 36 कर सदन जाएंगे उस 36 कर सदन में रातरू इसराम करेंगे कोई भी सरकारी कारेकरम उनका नहीं बना है तो ये पूरी संभावना जताई जा रही है कि इसी बीच प्रभारी, पियल पुनिया और कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष राहुल गांदी से उनकी मुलाकात होगी और मुलाकात इसलिए महत्पूर्ण है क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष के नाम को लेकर अब जोर सोर से क्यास लगाय जा रहे हैं निश्चित पर पर प्रदेश अध्यक्ष के नहीं प्रदेश अध्यक्ष लेकर चर्चा होगी और उस प्रदेश अध्यक्ष के नामों में अगर बात की जाए, चर्चकी जाए, तो सबसे पहला नाम जो आदिवासी कॉंग्रेस के अध्यक्ष है, मरजीद भगत, उनका नाम प्रमुक्ता से उभर कर सामने आया है, पिछले दिनों भी उनका नाम उभर कर सामने आया था, औ अब भी उनका नाम प्रमुक्त तोर पर सामने आया है, तो हला कि सहमती उनसे राहूल गांधी से मुक्मंतरी भोपेश बगे लेंगे, चर्चा होगी, हला कि यह तैम आना जा रहा है कि प्रदेश अध्यक्ष हो सकते हैं, यह कयास ऐसे लगाया चाहिए, हला कि कौन प्रदे चानकारी मिलरी सुत्रों से, वो अमर्जीत भग्यात का नाम रहूल गांधी को बताएंगे और उन पर चर्चा होगी, इसके लावा जो निगम मंडल है, जिम पर नियुक्तिया होनी है, उसको लेकर भी वो वहाँ पर रहूल गांधी से सहमती लेंगे कि निगम मंडल में ज आने का कारेकरम मुख्यमंदर भुपेश भग्यल का बना है, लेकिन वापस दिल्ली से आने का कारेकरम उनका नहीं बना है, तो ये भी संभावना है कि कुछ योजनाव को लेकर, राज्य के योजनाव को लेकर केंद्री मंत्री से उनकी मुलाकात भी हो सकती है, केंद्री मं पर उमीद तो किसी भी मुखहमंतरी को होती है और वो भी जब नीतीय आयोक की बैठक में वो सामिधende होने थे तब भी उन्होंने प्रमुक्तस उस बात को उठाया था और जब प्धान मतने नरेंद्र भूदी से उनकी मुलकात होई ही तब भी उन्होंने इस बात को जोड कि युद्धा है जित्ता है और हारता एक है तो इसी को लेकर समंजर से बनाना होगा मुख्यमंत्रि भूपेश बगेल को क्योंकि केंद्र से पैसों की जोरत होती है और पीछले जिनों भी देखा गया था चाहे वो रमन सिंग की सरकार हो उसमें भी पैसों की कमी साथ तर पर कि अंदर से पैसा आता नहीं था तो ये प्रमुक्ता से इस बात को जोर मुख मंतरी भूपेश बगिल ने प्रधार मंतरी के साथ बैठक में दिया था और उम्मीद भी है उनकों की मुलकात के बाद कुछ राहत के अंदर सरकार से मिलेगी जो पैसा यहां पर आड़ा है जो फ पर बता रहे हैं